Hello guys, welcome back. So यार आज की वीडियो में हम बात करेंगे jiofi के रिव्यू की। सो गाइज हमने लाइक एक सिस्टमेटिक ढंग से रिव्यू करने का डिसाइड किया है। तो बेसिकली अगर हम एक सिंगल पर्सन रिव्यू करता है तो वो सारी चीज़ें लाइक एडवांटेजेस क्या है प्रोडक्ट की एंड डिसएडवांटेजेस क्या है, तो वो सबको इन्वॉल्व नहीं कर सकता एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर। सो गाइज हमने लाइक डिसाइड किया है कि हम रिव्यू के लिए different social media sites and जो शॉपिंग साइट्स हैं और कुछ रिव्यू के लिए जो एप्लीकेशंस है या फिर साइट्स हैं, हम उनसे लोगों के रिव्यूज़ को पिक करेंगे एंड जो हमें लगेंगे कि लाइक हाँ यार ये डिसएडवांटेज है एक्चुअल में, तो ये परचेजर को जानी चाहिए, उनको पता होनी चाहिए एंड ये एडवांटेजेस है, ये भी परचेज परचेजर को पता होनी चाहिए। तो हम उसके बेसिस पे इन सबको कलेक्ट करेंगे। सो गाइज आज की वीडियो में हम बात करेंगे jiofi JMR541 pocket WiFi की। सो गाइज अगर हम इसकी ओवरऑल रेटिंग की बात करें तो इसकी ओवरऑल रेटिंग है 4.1 आउट ऑफ 5 एंड जो ये रेटिंग है वो 840 रेटिंग्स के बेसिस पे है। यहाँ पर 92 लोगों ने रिव्यू किए हैं, उनकी आगे हम बात करेंगे। सो अगर यहाँ पर हम फाइव स्टार रेटिंग की बात करें तो गाइज ये 840 में से चार सौ बानवे लोगों ने फाइव रेट किया है आउट ऑफ फाइव। सो यहाँ पर ये मतलब काफ़ी अच्छा है रेस्पॉन्स है लोगों का jiofi JMR541 के लिए। उसके बाद अगर हम सबसे कम रेटिंग की बात करें तो गाइज ओनली 90 लोगों ने एक की रेट की है। सो गाइज यहाँ पर मतलब अगर मैं पर्सनली आपको बताऊं एंड लाइक इतना डेटा एनालिसिस करके अगर मैं आपको बताऊं तो 4.1 रेटिंग फाइव में से काफ़ी अच्छी है अपने आप में। तो गाइज अब बात करते हैं हम रिव्यू की। तो हमने कुछ रिव्यूज़ को पिक किया हुआ है कि जिसके अंदर की अच्छे रिव्यू भी हैं एंड बैड रिव्यूज़ भी। तो गाइज सबसे पहले हम बात करते हैं पहले रिव्यू की जो कि शंकर भाई ने किया है। उनके अकॉर्डिंग ये एक्सीलेंट प्रोडक्ट है एंड उन्होंने परचेज़ किया है सत्रह सौ निन्यानवे रुपये में एंड तीन दिन उन्होंने यूज़ में लिया। एंड उसके बाद वो thanks बोलते हैं फ्लिपकार्ट को एंड कोरियर पार्टनर को एंड वो कहते हैं कि मैं एक टाइम पे इसको smart TV, mobile and laptop में काम में ले रहा हूँ। तो यार अच्छी बात है कि मतलब इतनी डिवाइसेज में चलने के बाद भी अच्छा काम कर रहे हैं। उसके बाद सेकंड रिव्यू की बात करते हैं तो सेकंड रिव्यू किसी फ्लिपकार्ट कस्टमर ने किया है तो उनके अकॉर्डिंग वन रेट किया है उन्होंने आउट ऑफ फाइव। सो भाई पता नहीं कि इस भाई को क्या प्रॉब्लम थी, इन्होंने बस इतना ही लिखा कि it's very bad. तो हो सकता है कि मे बी उनके पास कोई प्रॉब्लम हुई हो, तो आगे दूसरे रिव्यूज़ में बात करेंगे कि क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। सो गाइज अब बात करते हैं हम नेक्स्ट रिव्यू की। तो इन्होंने टू टू रेट किया है, वो बोलते हैं स्लाइटली डिसअपॉइंटेड एंड ये पोस्ट किया है दिनेश बोडे ने। सो वो कहते हैं कि product doesn't does not meet the expectations और वो कहते हैं कि the product I got is very old and manufactured in March 18। So guys यार अगर मैं आपको बताऊं तो मेरे व्यू से तो इसकी प्रॉब्लम ये रही होगी कि आपने ऑनलाइन इसको परचेज़ किया है। सो ऑनलाइन का स्टॉक होता है वो काफ़ी बड़ा होता है एंड वो स्टॉक अगर ख़त्म नहीं हो पाता तो वो पुराना स्टॉक ही आपके पास जाता है। तो इनके अकॉर्डिंग जो इसकी बैटरी है वो काफ़ी ओल्ड मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चर्ड हुई है, तो इस वजह से उसकी परफॉर्मेंस प्रॉपर नहीं है। सो गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट के ऊपर। अगले रिव्यू की बात करते हैं तो इस भाई ने जिसका कि नाम सिकंदर बादशाह है, तो इन्होंने फाइव रेट किया आउट ऑफ फाइव। सो वो बोलते हैं परफेक्ट प्रोडक्ट है, अमेजिंग प्रोडक्ट है एंड थैंक्स करते हैं फ्लिपकार्ट को। सो, यार इनके अकॉर्डिंग अच्छा है, इन्होंने भी ज़्यादा नहीं बताया बताया बट हाँ इनके अकॉर्डिंग अच्छा है। उसके बाद दूसरे की रिव्यू दूसरे रिव्यू की बात करें तो स्लाइटली डिसअपॉइंटेड इन्होंने बोला है अगेन। सो इन्होंने जो इनका इनके इनके साथ प्रॉब्लम हुई है तो वो बोलते हैं कि it is not properly working and we did not get wifi properly. So यार इस चीज़ का तो कोई मतलब नहीं हुआ भाई, तुमने वाईफाई मिल गया और तुम बोलते हो कि ये वर्किंग प्रॉपरली नहीं कर रहा है, we did not get wifi properly. तो भाई वाईफाई मिल गया है प्रॉपर, क्या मिलेगा उसका? सो, भाई समझ नहीं आता आपका भी। उसके बाद आ, दूसरी बात करते हैं तो इन्होंने टू रेट किया, स्लाइटली डिसअपॉइंटेड है ये। हाँ इनका रीज़न जो आता है वो लीगल है कि इन्होंने कहा पुअर बैटरी है, runs for two just two hours. So यार एक महीने पहले इन्होंने रिव्यू किया, तो भाई मैं आपको बता दूं कि मेरे साथ भी प्रॉब्लम हुई थी काफ़ी स्टार्टिंग में, बट हाँ जब आप कुछ दिन इसको यूज़ में ले लेते हैं ऑटोमेटिकली इसकी बैटरी का बैकअप अच्छा होने लग जाता है, चार से पाँच घंटे ईजिली ये निकाल देता है। उसके बाद गाइज अग, अब अगले रिव्यू की बात करते हैं जो कि ओम ओमकार ने किया है, तो इनके अकॉर्डिंग नाइस है एंड फोर रेट किया है तो गुड प्रोडक्ट है, फुली सेटिस्फाइड है, four star because of packaging. So यार the product was not packed as expected, तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, आपको पैकिंग ज़्यादा काम नहीं आती आपने, बट हाँ रेटिंग अच्छी की है। उसके बाद गाइज बात करते हैं नेक्स्ट रेटिंग की, तो ग्रेट प्रोडक्ट बताया है, फाइव फाइव आउट ऑफ फाइव दी है। वो कहते हैं कि good but gets heat with a continuous uses of two hours. So यार आ, मतलब हीट की प्रॉब्लम होती है यार, आपने भी सत्रह दिन पहले ही दिया है, तो ऑलमोस्ट जो बैटरी होती है इन डिवाइसेस की उसको लाइक एक टाइम लगता है एक प्रॉपर सिस्टम में आने में, बट हाँ आपने की ओवरऑल बस आपकी जो प्रॉब्लम है वो हीट की है, तो डोंट वरी ये ठीक हो जाएगी। उसके बाद वेस्ट ऑफ मनी बोलते हैं, तो यार इन्हों इनके साथ वही प्रॉब्लम हुई कि इन, इनको जो मिला है प्रोडक्ट वो बहुत पुराना मिला है, थर्टी नाइन मंथ्स ओल्ड प्रोडक्ट, तो यार ऑलमोस्ट ये आ, तीन से ज़्यादा ईयर्स पुराना हो जाता है, तो इस वजह से यार उनके साथ प्रॉब्लम हुई है। सो गाइज आप इन चीज़ों का ध्यान रखिए। उसके बाद नेक्स्ट रिव्यू की बात करें तो बेस्ट इन द मार्केट बताया है, good product and long lasting battery. So यार एक भाई ने बताया था कि मतलब बैटरी बैकअप नहीं है इसका इवन टू टू आवर्स भी, बट हाँ यहाँ पे बोल रहे हैं कि लॉन्ग लास्टिंग बैटरी है, तो भाई मैं एग्री हूँ आपके साथ, बैटरी इसकी काफ़ी अच्छी है, चार से पाँच घंटे का बैकअप निकाल देती है। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें तो जो किशोर कुमार ने दिया है वो कहते हैं pretty good, good good line बोलना चाहते थे, आई डोंट नो कि क्या लिख दिया भाई ने। सो यार इनके अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है ये दोनों रिव्यू, फाइव और टेन में से लाइक नाइन नंबर्स मिले हैं इसको jiofi को इसके ऊपर। सो, यार अब यहाँ तक जो समझ आता है बैटरी ओवरऑल अच्छी है। उस भाई का हो सकता है कि जो पहले रिव्यू ख़राब था वो उसके साथ कोई प्रॉब्लम हुई हो या फिर उसका प्रॉपर काम नहीं किया हो। सो गाइस हमने काफ़ी रिव्यूज़ की बात की, तो अब अब, अब आते हैं हम ओवरऑल क्या मतलब निचोड़ निकला इस पूरी वीडियो को देखने का, आपका आपको परचेज़ करना या नहीं करना चाहिए। सो गाइस जो देखिए सबसे पहले बात करते हैं वन फिफ्टी एम बी पी एस की इसकी स्पीड है। ओवरऑल रेटिंग लाइक मतलब यार आठ सौ चालीस लोगों ने रेट किया जिसके अंदर फोर पॉइंट वन है। सो ऑलमोस्ट मतलब आप अगर हंड्रेड में से करें तो आपका ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट रेशियो रह जाता है, तो नाइन्टी परसेंट लोग आपको अच्छा बताते हैं एंड टेन परसेंट होते हैं जो खराब। सो यार if you want to purchase J M R five four वन। सो आपके लिए जो मेन पॉइंट बनता है वो बनता है कि 840 रेटिंग में से चार सौ बानवे रेट है, जो कि यार ऑलमोस्ट 60% के लगभग रेशियो हो जाता है। वो लोग इसको 5 में से 5 रेट करते हैं एंड, uh, 159, uh, इसको 4 रेट करते हैं। तो अगर हम टोटल इसकी मिलाएं तो, uh, six hundred, uh, six hundred and fifty views हो जाते हैं जो इसको 4.5 रेट करते हैं। सो कुछ यार कुछ लोग हैं 1% मतलब नाइन टेन परसेंट लोग हैं जो इसको 90 का रिव्यू करते हैं। सो अगर आप इसको परचेज़ करना चाह रहे हैं तो मतलब काफ़ी अच्छा है यार मेरे हिसाब से। तो दूसरी अगर हम इसकी कॉस्ट की बात करें तो इसका एयरटेल फोर जी हॉटस्पॉट से कॉस्ट भी इसकी काफ़ी कम है, जिसकी की कॉस्ट 2800 पड़ती है एंड ये उसके कंपैरिजन में समथिंग 1000 कम है। एंड स्पीड की स्पीड उसके ऑलमोस्ट बराबर है, बैटरी बैकअप उसके बराबर है एंड लुक में उसके बराबर है, सेम है। तो यार अगर आप परचेज़ करना चाह रहे हैं तो जाइए, according to me I will rate it 4.5। So guys अभी की बस वीडियो में बस इतना ही। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें।